हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे अपने वार्षिक परीक्षा सत्र 2023-24 कक्षा 9th के हिंदी विषय के पेपर के बारे में। ये जो पेपर है आपके 100 नंबर का आने वाला है, समय आपको सवा तीन घंटे का मिलने वाला है। बिल्कुल इसी टाइप का आपके पेपर आएगा। और आपको बाकी सब्जेक्ट के पेपर्स चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट बनी हुई सभी सब्जेक्ट की, ठीक है, जिसमें आपको हिंदी, इंग्लिश, गणित, सामाजिक, संस्कृत, विज्ञान, इन सभी के पेपर्स मिल जाएंगे जो आपकी बहुत बेहतरीन प्रैक्टिस करवा देंगे ताकि एग्जाम में आपका स्कोर बहुत ही शानदार हो, ठीक है। जिसमें आपके इंग्लिश के लिए पेपर्स अपलोड कर दिए, इंग्लिश के most important story, application, email, dialogue writing, ये सारे आपको वहाँ पे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। ग्रामर के टॉपिक मिल जाएंगे, क्वेश्चन के जो अपने बुक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं पोएम के, और जो दोनों बुक्स हैं उन सभी के पैटर्न के अकॉर्डिंग सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है ना। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अपने हिंदी का जो पेपर आने वाला उसके बारे में। 100 नंबर का पेपर है। सबसे पहले आपको 5 नंबर का एक अनसीन पैसेज, यानी ऐसा पैसेज मिलेगा जो आपकी बुक में नहीं होगा, ठीक है। अब एक बात समझिएगा, अगर आप किसी भी ज़िले के निवासी हो तो ये जो पैसेज होते हैं ना, ये हमेशा रिपीट होते रहते हैं। कहने का मतलब ये सेम पैसेज आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। और पिछली बार जो 9th के एग्जाम हुए थे उसमें बहुत ऐसा हुआ कि इंग्लिश के पैसेज तो हूबहू 3-4 जिलों में रिपीट हो रहे हैं, ठीक है ना। तो आपको पैसेज जो यहाँ पे पेपर डाले जाते हैं उनको एक बार अच्छे से आपको देख लेना चाहिए, ठीक है, ताकि आपकी तैयारी शानदार हो जाए, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में लिखना आपको और किस सब्जेक्ट पे, टॉपिक पे जो वीडियो चाहिए वो कमेंट सेक्शन में लिखना, आपको तुरंत मिल जाएगा। और भी पेपर चाहिए तो भी आप बता सकते हैं, ठीक है ना। जो अपना पहला पैसेज दिया है कि मानव जाति अपने उद्भव काल से ही प्रकृति की गोद में ही जन्म लिया और उसी ने अपने भरण पोषण से सारी सामग्री प्राप्त की। सभी प्रकार के वन्य एवं प्राकृतिक उपादान ही उसके जीवन और जीविका के एकमात्र साधन थे। ध्यान रखिएगा कि आपके यहाँ पे पेपर में जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, चाहे आपके लिए निबंध हो, ग्रामर के टॉपिक हो, वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपको सारे यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। प्रकृति ने ही मानव जीवन को संरक्षण प्रदान किया। रामचंद्र, सीता व लक्ष्मण ने भी पंचवटी नामक स्थान पर कुटिया बनाकर वनवास का लंबा समय व्यतीत किया था, ठीक है। ये प्रकृति के बारे में इसका मतलब बताया जा रहा है, ठीक है। फिर है लकड़ी, वनों की लकड़ी से मानव अनेक प्रकार के लाभ उठाता है। उसने लकड़ी को ईंधन के रूप में प्रयुक्त किया, इससे मकान और झोंपड़ियाँ बनाई। इमरती लकड़ी से भवन निर्माण और कृषि यंत्र परिवहन जैसे रथ, ट्रक, रेल के डिब्बे, फर्नीचर आदि बनाए जाते हैं। और कोयला भी लकड़ी का प्रतिरूप है। वृक्षों की लकड़ी और उसके उत्पाद जैसे नारियल का जूट, ठीक है, और लकड़ी का बुरादा, चीड़ की लकड़ी आदि विभिन्न वस्तुओं का प्रयोग फल, कांच, बर्तन आदि नाजुक पदार्थों की पैकिंग में भी किया जाता है। इस प्रकार वृक्षों से विभिन्न प्रत्यक्ष लाभों के अतिरिक्त परोक्ष फायदे भी हैं। मतलब कुछ सीधे लाभ हैं, कुछ सीधे नहीं है, लेकिन लाभ जरूर होता है। जैसे जीवनदायिनी ऑक्सीजन पेड़ों से प्राप्त होती है और वृक्षों के आधिक्य से बाढ़ नियंत्रण में सहायता मिलती है।
इस प्रकार वृक्षों के विभिन्न प्रत्यक्ष लाभों के अतिरिक्त परोक्ष फायदे भी हैं। जीवन दाहिनी ऑक्सीजन पेड़ों से ये मिलती है, ये यहाँ पे रिपीट हो चुका है, ठीक है ना। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, मानव जाति की जीविका के एकमात्र साधन क्या थे? तो वन, ठीक है ना, इसमें लिखते हैं वन, पेड़ पौधे, ठीक है। मानव जीवन को सर्वप्रथम किसने संरक्षण दिया? तो प्रकृति ने दिया, वन ने दिया, जंगल ने दिया, ठीक है। फिर है वृक्षों की लकड़ी से मानव का क्या क्या लाभ मिला है या लाभ उठाता है? तो यहाँ पे हमने पढ़ा अभी, हाँ, उसने लकड़ी को ईंधन के रूप में प्रयुक्त किया, झोपड़ियाँ, मकान वगैरह बनाए, तो यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं, ठीक है ना। आगे भी लिख सकते हैं लेकिन इतना सफिशियंट है, पर्याप्त है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि पंचवटी फायदा, तो पंचवटी शब्द का समास पूछा हमसे, पंचवटी का समास क्या होगा और समास कौन सा होगा और इसका समास विग्रह भी करिए। तो समास कौन सा होगा? पंचवटी, क्योंकि इसमें शब्द, पहला शब्द संख्यावाची आ गया तो इसमें होगा अपने द्विगु समास। कौन सा होगा? द्विगु समास, ठीक है। दूसरा इसका अगर हम समास विग्रह करें, मतलब इसको अलग करें तो क्या बनेगा? पांच वटों का समूह। क्या बनेगा? पांच वटों, वट यानी पेड़ों का समूह, ठीक है ना। ये ध्यान रखना, इस प्रकार से बना देना आपको, ठीक है। तो आपके जितने भी व्याकरण के टॉपिक है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला है अपने कि इसका उचित शीर्षक लिखना है, शीर्षक आपको हर बार लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो प्रकृति का महत्व आप लिख सकते हैं। फिर उसके बाद में आपको एक पद्यांश मिलेगा, ये भी अनसीन होगा, मतलब अपठित पद्यांश होगा, ठीक है, जो यहाँ से पढ़ के आपको उसके आंसर यहाँ पे लिखने होते हैं, ठीक है। फिर आपको अपने रिक्त स्थान वाले कुछ क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, जिसमें आपसे पहला प्रश्न पूछा गया है, गरीब आदमी का नहीं उजाड़ना चाहिए। क्या नहीं उजाड़ना चाहिए? शमशान नहीं उजाड़ना चाहिए। यहाँ पे शमशान का मतलब है कि वो जहाँ रहता उस जगह को उजाड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। अगला है माटी खाना का अर्थ होता है, माटी खाना का अर्थ क्या होता है? तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि मिट्टी का भंडार या लकड़ी का भंडार, ठीक है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आपको बताना है कौन सा होगा इन दोनों में से, ठीक है, ए या बी लिख सकते हैं आप, ठीक है। अगला देखते हैं, परमात्मा को पहचानने का सच्चा साधन क्या है? आत्मज्ञान। क्या है? आत्मज्ञान, ठीक है। अगला है संयोग शब्द में उपसर्ग है, तो ये इसमें क्या होता है अपने सम धन योग, ठीक है ना, सम प्लस योग ऐसे बोलेंगे, ठीक है ना। तो क्या होगा? सम, ठीक है। तो पहला ऑप्शन, सॉरी ये ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा, सम, ठीक है। क्रिया के प्रकार होते हैं, कितने होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, सकर्मक और अकर्मक, ठीक है। रसखान लीन थे किसमें? कृष्ण भक्ति में, ठीक है। फिर है हाथ मलना मुहावरे का सही अर्थ होता है पछताना, हाथ मलना मतलब पछताना। अगला है कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है? तो क्रिया सकर्मक तब होती है जब उसके आगे हम क्या लगाकर प्रश्न पूछे। अगर क्या का उत्तर आए तो तो सकर्मक, अगर क्या का उत्तर नहीं आए तो वो होती है अपने अकर्मक। ठीक है, चलिए पूछते हैं इसे। खाना, क्या खाना, तो उत्तर आ जाएगा क्या खाना, मतलब कुछ तो है तभी तो खा रहे हैं ना। जैसे रोटी खाना, ठीक है, चॉकलेट खाना, कुछ तो है तभी तो खाना ना, तो क्या खाना। लेकिन सोना, अगर सोने से पूछें क्या सोना, तो क्या सोने का कोई उत्तर नहीं, कौन सोता है इसका तो उत्तर आ सकता है। तो ये सोना है अकर्मक है, और खाना क्या है सकर्मक, तो यहाँ लिख देंगे खाना। ठीक है, अगला है सकोरे शब्द का अर्थ होता है, तो सकोरे का अर्थ क्या होता है, मिट्टी का पात्र। सकोरे का मतलब क्या हुआ है यहाँ पे, मिट्टी का पात्र। ठीक है, अगला प्रश्न है पहाड़ों का बोझा उठाने वाले को कहा जाता है, क्या कहा जाता है, तो उन्हें भरिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है, भरिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अपने, रसखान अगले जन्म में कौन सा पशु बनना चाहते थे और क्यों? तो रसखान है कौन सा पशु बनना चाहते हैं अगले जन्म में, तो रसखान जो है अपने बनना चाहते हैं गोपाल, जो अपने कृष्ण है, कृष्ण के वहाँ पे रहने वाले गाय बनना चाहते हैं, जो उनके आसपास मतलब रह सके। वहाँ एक ग्वाले के रूप में जन्म लेना चाहते हैं जो वह गायें चराते हुए कृष्ण भूमि के आसपास अपना जीवन व्यतीत करे। ठीक है ना, अगला देखते हैं अपने, दोनों बैल दौड़कर कहाँ पर आकर खड़े हो गए? तो दोनों बैल जूरी के घर के आगे आकर खड़े हो गए थे। ठीक है ना, क्यों हो गए थे ये आपके पढ़ी हुई होगी कहानी है ना। अनल और अनिल युग्म शब्दों का अर्थ लिखिए। तो देखिए अनल, अनल का मतलब होता है अपने आग, और इस अनिल का मतलब होता है हवा। ठीक है, हवा, पवन, समीर, ठीक है ना, ऐसे बोलेंगे। ठीक है, अगला देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला देखते हैं अपने, ठीक है ना। तो इसमें क्या पशु कौन सा बनना चाहते हैं, सॉरी पशु कौन सा पशु बनना चाहते हैं, तो उसके बारे में हमने बात कर ली। और वो ब्रज में है ना ग्वाले के रूप में वो घूमना चाहते हैं, मतलब ग्वाला बन के रहना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट में। तो इसमें आपने क्या लिखा, अनल क्या हो जाएगा, अनल हो जाएगा अपने आग और अनिल हो जाएगा हवा। ठीक है, और ये जूरी के घर के पास वापस आ गए थे। और रसखान कौन सा पशु, नंद बाबा की गाय बनना चाहते हैं, और क्यों बनना चाहते हैं, ताकि वो उस ब्रजभूमि पे रह सके और अपनी समय, अपना समय वहाँ बिता सके। ठीक है, गुरुदेव शांति निकेतन छोड़कर कहाँ रहने लग गए थे, तो शांति निकेतन छोड़कर वो कहाँ रहने लग गए थे, तीन मंजिले मकान में रहने लग गए थे। ठीक है, फिर कैदी और कोकिला कविता में किसका वर्णन किया गया है, तो इसके अंदर भारतीय जो स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी है उनके साथ जेल में जो दुर्व्यवहार किया गया था, ये उसके बारे में पूरी अपने कविता कैदी और कोकिला कहा कविता है अपनी। ठीक है, फिर पहाड़ियों के आसपास की भूमि को बांझ क्यों कहा जाता है, ठीक है ना, तो ये आपको कमेंट सेक्शन बताना है। और फिर कबीर की समस्त रचनाएं किस ग्रंथ में संकलित है, नाम बताना उसका, तो ठीक है ना, कौन सा ग्रंथ है वो, बीजक ग्रंथ हो जाएगा। फिर है मेरे संग की औरतें पाठ के लेखिका का नाम क्या है, तो ये है मृदुल गर्ग। कौन है, मृदुल गर्ग, मृदुल गर्ग आंसर हो जाएगा करेक्ट, ठीक है। अगला है कि मुहावरों का अर्थ बताना आपको वाक्य में प्रयोग करते हुए। तो देखिए पहला क्या है, ठोकर मारना। ठोकर मारने मुहावरे का मतलब हो गया कि ठुकरा देना किसी को, ठीक है। वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं कि आजकल के लोग बड़े ही मौका परस्त होते हैं, अपना काम निकलते ही ठोकर मार देते हैं, ठीक है। कुर्बान होने का मतलब होता है न्यौछावर हो जाना, ठीक है, या फिर अपने प्राण त्याग देना किसी के लिए, ठीक है ना। तो वाक्य में प्रयोग कैसे करेंगे, जैसे कुछ लोग होते हैं जो अपने मित्रों के लिए कुर्बान हो जाते हैं, ठीक है, या कुछ देशभक्त अपने देश पे कुर्बान हो जाते हैं, ठीक है ना, देशभक्त तो सारे ही हो जाते हैं, ठीक है। फिर है आपको विलोम शब्द पूछा है, आकर्षण का हो जाएगा विकर्षण और ज्ञेय का हो जाएगा अज्ञेय, ठीक है ना, अ लगा देंगे और इसमें लिख देंगे विकर्षण, ठीक है। फिर आपसे तीन तीन नंबर के ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने वाले, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको देख लीजिएगा, ठीक है। और इसमें आपके व्याकरण के जो है जैसे विशेषण, सरल और संयुक्त वाक्य में अंतर, क्रिया किसे कहते हैं, उनके भेद वगैरह, अगर इन पे आपको टॉपिक चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, सारे टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और फिर लास्ट में जो ये आपके सप्रश्न व्याख्या वाले कुछ क्वेश्चन है, उसके बाद में आपके लिए जो महत्वपूर्ण पत्र लेखन है वो वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जिसमें आपको पता लग जाएगा कौन से पत्र आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपको उनको लिखना कैसा है, ठीक है। पत्र लेखन हो, चाहे आपके प्रार्थना पत्र हो, चाहे आपके संवाद लेखन हो, ठीक है, ये दोनों पे आपको मिल जाएगा। और फिर अपने लास्ट में जो रहता है छः नंबर का निबंध लेखन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे, ताकि आपको उन्हीं की तैयारी करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, कुछ और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।